फ्रेंड्स, सब्सक्राइब कीजिए wifistudy चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट एग्जाम वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। Hello friends, welcome to wifistudy.com, changing the way of learning presents top 10 static GK questions for all competitive exam. So friends, इस वीडियो के अंदर अपन देखेंगे static gk के 10 महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो आपको पता होने चाहिए। इसमें अपन नेशनल पार्क, डैम, फेस्टिवल सभी कुछ कवर करेंगे जो कि आपके static gk का पार्ट है और आपको पता होने चाहिए। फ्रेंड्स, अगर देखिए आपको प्रिपरेशन करनी है तो हमारे पास आपके लिए बहुत अच्छे ऑफर्स हैं और यहाँ पे तीन एक बहुत अच्छे कोर्सेज हैं जो कि डिज़ाइन करे गए हैं सिर्फ और सिर्फ आपके लिए बैंकिंग और साथ में आप SSC की बहुत अच्छी प्रिपरेशन कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए 300 से ज़्यादा वीडियोस आपको अवेलेबल हैं आपकी प्रिपरेशन के लिए, साथ में आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। टेस्ट सीरीज अवेलेबल है, प्रीवियस ईयर की पेपर भी है, लाइव क्लासेस हैं, डाउट क्लासेस हैं, साथ में पेन ड्राइव का ऑप्शन भी आपके पास में अवेलेबल है। अगर आपकी फिर भी कोई क्वेरी है तो आप 70233333675 पे या फिर कॉल या फिर WhatsApp कर सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, आज है सैटरडे, तो मैं आपके लिए लेके आया हूँ static gk के 10 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। तो पहला क्वेश्चन देखते हैं, विच नैम, नैम की फुल फॉर्म क्या है? Non aligned movement summit was held in India. तो कौन सा नैम का समिट था जो कि इंडिया में हुआ था? तो थोड़ा मुश्किल सवाल है, मुझे पता है कि आप सभी को नैम के बारे में शायद पता होगा, लेकिन कहाँ पे इंडिया का समिट है वो कौन सा हुआ था ये आपको पता नहीं होगा। तो थोड़ा सा टफ क्वेश्चन है ये, और आपको सबसे पहले तो नैम के बारे में पता होना चाहिए, नॉन अलाइंड मूवमेंट के बारे में। ये वो देश है फ्रेंड जो कि दुनिया में किसी भी बड़ी जो पावर थी उनके साथ में नहीं जाना चाहते थे या उनके साथ में अटैच नहीं थे। अगर 2012 तक की बात की जाए तो 120 मेंबर थे इसके, राइट now भी 120 ही हैं, ठीक है, और कई सारे देश इसके ऑब्जर्वर भी हैं। इसका पर्पस क्या था ऑर्गेनाइजेशन का, कि जो भी देश इसके मेंबर्स हैं वो चाहते हैं कि हमारा देश हमेशा इंडिपेंडेंट रहे, सोवरेन रहे, टेरिटोरियल इंटीग्रिटी रहे, सिक्योरिटी रहे नॉन अलाइंड कंट्रीज से। Okay, struggle against imperialism, colonialism, neo colonialism, racism, इन सभी के अगेंस्ट इन्होंने आवाज़ उठाई थी और ये सब एकजुट हुए थे देश एक मंच के ऊपर। इसको बिगिनिंग करी थी फिडल कास्ट्रो ने। फिडल कास्ट्रो बहुत बड़ा नाम है फिडल कास्ट्रो। हवाना डिक्लेरेशन थी यहाँ पे, हवाना डिक्लेरेशन के अंदर इसको बनाया गया था। ओके, कब? 1979 के अंदर, ठीक है। बात करें कि ये कंट्रीज क्या रिप्रेजेंट करते हैं, तो दुनिया की 2/3 पॉपुलेशन, ओके, और साथ में 2/3 पॉपुलेशन नहीं बोलूँगा मैं, 2/3 इसके मेंबर्स बोलूँगा कि 2/3 जो नॉन अलाइंड मूवमेंट के अंदर मेंबर्स हैं वो यूनाइटेड नेशंस के भी मेंबर हैं, ठीक है। 55% नियर बाय इसकी वर्ल्ड पॉपुलेशन ये जो ऑर्गेनाइजेशन है वो रखती है अपने पास में। ओके, और जो दुनिया के मेजरली डेवलपिंग देश हैं वो इसके मेंबर हैं। इंडिया पाकिस्तान के साथ में भी दोनों ही इसके मेंबर हैं। ओके, डेवलपिंग देश इसके मेंबर हैं नेम के, डेवलपिंग नेशंस। साथ में अगर इसकी हेडक्वार्टर की बात करूं, हेडक्वार्टर कहां पर है, तो जकार्ता के अंदर है, इंडोनेशिया के अंदर। ओके, और अभी प्रेसिडेंसी किसके पास में है? वेनेजुएला के पास में इसकी प्रेसिडेंसी है। और यहाँ पे जो सेक्रेटरी जनरल है वो कौन है? निकोलस मादुरो। निकोलस मादुरो इसके सेक्रेटरी जनरल है, ठीक है। और 1961 के अंदर ये एस्टैब्लिश की गई थी बेलग्रेड के अंदर, बेलग्रेड के अंदर कॉन्फ्रेंस हुई थी ये। ओके, और अगर बात करूं मैं इंडिया में कब हुई थी तो मैंने आपको बताया सेवन्थ समिट हुआ था 1983 के अंदर, सेवन्थ समिट था, न्यू दिल्ली के अंदर ये हुआ था। ठीक है, और प्रेजेंट की बात करें तो 2016 के अंदर हुआ था, कहाँ पे? वेनेजुएला के अंदर ही, 2016 के अंदर। और ये कौन सा था? सेवनटीन्थ समिट था ये नैम का। तो यहाँ पे जो आपका आंसर है वो है सेवन्थ। ठीक है, देखते हैं next question, who of the following is not associated with sitar. तो सितार के साथ में जो चार ऑप्शन है ये कौन से पर्सन थे जो कि एसोसिएटेड नहीं है? ठीक है, पहले अमीर खुसरो, फिर रविशंकर, फिर उस्ताद अलाउद्दीन खान, फिर साथ में अमजद अली खान। ये चार नाम आपके सामने मैंने रखे हैं। तो सितार एक बहुत ही अच्छा इंस्ट्रूमेंट है फ्रेंड्स। ओके, ये प्लग्ड स्ट्रिंग इंस्ट्रूमेंट है जो कि हिंदुस्तानी म्यूजिक या फिर इंडियन क्लासिकल म्यूजिक के काम में लिया जाता है। देखिए, सबसे पहले वीणा आया, वीणा से सितार आया, सितार से फिर गिटार आया। ओके, इस तरह कैसे डेवलपमेंट इसमें म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट में होते गए। इंडियन क्लासिकल की बहुत ज़्यादा, इंडियन क्लासिकल ऐसे आर्टिस्ट हैं जो कि सितार को काम में लेते हैं। अगर अपन बात करें कि इंडिया में कब फेमस हुआ तो 1915-16 में इंडिया में बहुत फेमस था। उसके बाद में पंडित रविशंकर, जिनकी बेटी अनुष्का शंकर है और दोनों ही बहुत बड़े सितार के प्लेयर हैं, तो पंडित रविशंकर ने इसको वेस्टर्न की तरफ लेके गए इस म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट को। और फिर जब उन्होंने बीटल्स के साथ में the Doors, the Rolling Stone, इन बड़े बड़े बैंड्स और जो म्यूजिशियंस हैं इनके साथ में कोलैबोरेट किया, तब western part of the world भी इस म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट के बारे में काफ़ी जानने लगा और काफ़ी फेमस हुआ वेस्टर्न पार्ट के अंदर भी। ओके, और यहाँ पे देखिए तीनों नाम ही जुड़े हुए हैं सितार के साथ में, और जो नहीं जुड़े हुए हैं वो है उस्ताद अलाउद्दीन खान। ठीक है, ये सरोद प्लेयर हैं, सरोद प्लेयर हैं ये, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। और बहुत ही मल्टी इंस्ट्रूमेंटल कंपोजर रह चुके हैं, बहुत ही बड़े म्यूजिक टीचर थे इंडियन क्लासिकल म्यूजिक के ट्वेंटी सेंचुरी में, उस्ताद अलाउद्दीन खान। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which is known as the cockpit of Europe. Europe के कॉकपिट के नाम से कौन फेमस है? स्पेन, बेल्जियम, ऑस्ट्रिया या फिर स्विट्जरलैंड। ये चार ऑप्शंस आपके सामने अवेलेबल हैं। देखिए फ्रेंड्स, जब कॉकपिट की बात करते हैं तो सबसे पहले इसका मतलब समझना जरूरी है। कॉकपिट वो नहीं होता जो कि एक जो कि प्लेन के अंदर जो जगह होती है जहाँ पे पायलट चलाता है, ओके, उसको तो कॉकपिट कहते हैं, लेकिन इसका एक्चुअल मीनिंग जो आया है ये वहाँ से आया है जो कॉक जब लड़ाई करते हैं और जिस स्पेस के अंदर लड़ाई करते हैं उसको कॉकपिट कहते हैं। ठीक है, जब लड़ाई होती है कॉक की तो जहाँ पे होती है उसको अपन कॉकपिट कहते हैं। उसके बाद में फिर ये एरोप्लेन के लिए, पायलट के जगह के लिए इसको काम में लेने लगे। बेल्जियम इसका आंसर है फ्रेंड्स। बेल्जियम इसका क्यों आंसर है? क्योंकि बेल्जियम को लेकर कभी भी क्या हुआ था कि जो, जो आपस में देश होते थे वो बेल्जियम से ही पास होते थे लड़ाई को लेकर। ओके, जब भी, भी उनको कोई लड़ाई करनी है और कोई वॉर होती थी, जैसे कि मान लीजिए अगर किसी को इन्वेड करना है बेल्जियम को या फिर फ्रांस को जर्मनी पे, जर्मनी को फ्रांस पे, स्पेन को नेदरलैंड के ऊपर, यूके का अटैक करना है दूसरी साइड के ऊपर, तो सब बेल्जियम से होके ही निकला करते थे। तो बेल्जियम एक ऐसी जगह बन गई थी जहाँ पे सबसे ज़्यादा वॉर हुआ करती थी। कई सारी ऐसी वॉर है जो कि बेल्जियम ने देखी है, इसी वजह से इसको जगह को कहा गया कॉकपिट ऑफ यूरोप। ओके, तो यहाँ पे जो आपका आंसर होगा वो होगा बी।
Next question, national library the largest in India is located at. तो जो नेशनल लाइब्रेरी जो कि देश की सबसे बड़ी लाइब्रेरी है, ये कहाँ स्थित है, ये आपका सवाल है। ठीक है, देखिए नेशनल लाइब्रेरी कहाँ पर है, कोलकाता के अंदर है। ये कहाँ पर है, बेलवर्डे स्टेट कहते हैं इसको, बेलवर्डर स्टेट, ये इसका दूसरा नाम है। कहाँ पर है, अलीपुर के अंदर है, कोलकाता के अंदर। ये लार्जेस्ट लाइब्रेरी इंडिया के अंदर बाय वॉल्यूम ऑल्सो और रिकॉर्ड के ऑल्सो, पब्लिक रिकॉर्ड को लेकर भी। ओके, सबसे ज़्यादा पब्लिक रिकॉर्ड यहीं पे ही स्टेट है, अवेलेबल है। कि, किस डिपार्टमेंट के अंडर काम करते, अंडर आती है ये, department of culture. Okay, department of culture, और ये डिपार्टमेंट किसके अंडर आएगा, ministry of ministry of tourism and culture, इसके अंडर ये काम करेगा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के। ओके, ये जो लाइब्रेरी डिज़ाइन करी गई थी वो कलेक्ट किया गया, यहाँ पर डिसिमिनेट किया गया, प्रिजर्व किया गया, प्रिंट को लेकर जितना भी मटेरियल इंडिया में आज तक पब्लिश हुआ है जो कि हिस्टोरिकल रिकॉर्ड के तौर पर रखा जाता है, वो सभी यहाँ पे रखा गया। तीस एकड़ की ये लाइब्रेरी है और इंडिया की लार्जेस्ट है। यहाँ पे 2.2 मिलियन किताब है ऐसा बोला जाता है, इतनी सारे बुक्स हैं यहाँ पे। ओके, बिफोर इंडिपेंडेंस ये क्या था, एक ऑफिशियल रेसिडेंस भी था, किसका, लेफ्टिनेंट गवर्नर ऑफ बंगाल का। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। देखते हैं next question, Bhitarkanika national park is located at. तो भितरकनिका जो नेशनल पार्क है ये कौन से स्टेट में लोकेटेड है, बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है। नेशनल पार्क आपको याद करने ही करना है, बहुत इंपॉर्टेंट है static gk का पोर्शन। और ये जो कहाँ पर है, ये उड़ीसा के अंदर है। ये आपका जो आंसर है वो है सी। ओके, 145 किलोमीटर स्क्वायर का एरिया है भितरकनिका सेंचुरीज। इसका जो कोर एरिया है, इसका मैं कोर एरिया आपको बता रहा हूँ, कोर एरिया जो है 145 किलोमीटर स्क्वायर का एरिया है। और भितरकनिका वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी इसके पास में ही सिचुएटेड है। ठीक है, 1998 से इसको स्टार्ट किया गया था और रामसर कन्वेंशन भी में भी इंक्लूडेड है। इसके पास में भितरकनिका वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, गहिरमत्था बीच है, मरीन सेंचुरी है, ठीक है, कई मैंग्रोव्स हैं बे ऑफ बंगाल के। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट जगह है, बहुत ही रिच बायोडाइवर्सिटी है यहाँ पे। ओके, यहाँ पे जो फेमस है वो है सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल, उसके अलावा वाइट क्रोकोडाइल भी है, इंडियन पाइथन है, किंग कोबरा, ये सभी यहाँ पे फेमस है और कई स्पीशीज हैं यहाँ पे फ्लोरा फ्यूना की। ठीक है, देखते हैं next question, Srisailam dam is located in which state. तो मैंने आपको पहले भी डिस्कस कर चुका हूँ, रिवर के ऊपर सभी रिवर्स, उनके ऊपर कौन से डैम बने हुए हैं और उनके आगे कौन से रिजर्वायर हैं, ये सभी भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। मैंने अलग से वीडियो भी बना रखा है रिवर्स के, इंपॉर्टेंट रिवर्स ऑफ इंडिया को लेकर, तो वहाँ पे आप देख सकते हैं, चेक कर सकते हैं, सभी को ईजिली याद कर सकते हैं। सारा कंटेंट आपको एक ही जगह पे, एक ही वीडियो में अवेलेबल हो जाएगा। तो सबसे पहले देखिए श्रीशैलम डैम जो एक कृष्णा रिवर के ऊपर बना हुआ है।
ठीक है, कृष्णा रिवर आपको पता होगा, सबसे पहले गोदावरी है, फिर कृष्णा है, फिर कावेरी है, इस तरीके से बनी हुई है। ये त्र्यंबकेश्वर से स्टार्ट होती है और जो एक कृष्णा रिवर है महाबलेश्वर से और कावेरी ब्रह्मागिरी से। ओके, तो इस तरीके से ये स्टार्ट है और ये कृष्णा रिवर के ऊपर बना हुआ है, कहाँ पे? तेलंगाना के अंदर। तो आपका जो आंसर है वो है सी, तेलंगाना, जो कि पहले किसका पार्ट था? आंध्र प्रदेश का ही पार्ट था। ओके, यहाँ पे एक श्रीशैलम टेम्पल टाउन भी है, सेकंड लार्जेस्ट जो वर्किंग हाइड्रो इलेक्ट्रिक स्टेशन है वो भी यहाँ पे ही अवेलेबल है इंडिया का। ठीक है, जो नालामल्ला हिल्स है एक, वहाँ पे ये बना हुआ है, नालामल्ला हिल्स। ठीक है, वहाँ पे डीप जॉर्ज में बना हुआ है। कुछ और इंपॉर्टेंट डैम जो कि आपको कृष्णा रिवर के ऊपर बने हुए हैं जो आपको ध्यान रखना है, ठीक है, वो आपको ध्यान रखना है, जैसे कि नागार्जुना सागर डैम बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तुंगभद्रा, तुंगभद्रा भाद्रा डैम और साथ में उज्जैनी डैम। ये तीनों किसके ऊपर है? कृष्णा रिवर के ऊपर ही है और आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। देखते हैं next question, which is the largest stock exchange in the world. तो दुनिया का सबसे बड़ा शेयर बाजार स्टॉक एक्सचेंज कौन सा है? आपके सामने मैंने चार ऑप्शन दे रखे हैं। Okay, national stock exchange, Bombay stock exchange, London stock exchange या फिर न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज। देखिए फ्रेंड्स, अगर अभी आपसे लार्जेस्ट स्टॉक एक्सचेंज की बात की जाए तो दुनिया में नंबर वन पे न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज है, जो कहाँ पर है? न्यूयॉर्क के अंदर ही है। ठीक है, नेटवर्थ की बात की जाए तो बहुत ज़्यादा है। ओके, सेकंड नंबर की बात की जाए तो कौन सा आता है इसके बाद में? न्यूयॉर्क के बाद में आता है आपका नैस्डैक। ठीक है, नैस्डैक दुनिया का सेकंड सबसे बड़ा स्टॉक एक्सचेंज है, जो कि आपको ध्यान रखना है। ये भी कहाँ पर ही है? न्यूयॉर्क के अंदर ही है। ओके, आपको ध्यान रखना है सेकंड स्टेज, सेकंड नंबर पे नैस्डैक है, ये भी यूएस के अंदर ही है। तीसरे पे आता है आपका लंदन स्टॉक एक्सचेंज, यूके के अंदर, यूके और इटली दोनों इसको देखते हैं, दोनों का इसमें लिस्टेड होता है। और ग्यारहवें नंबर पे है इंडिया का बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज, जो कि नेशनल स्टॉक एक्सचेंज से थोड़ा सा बड़ा है। ओके, तो आपका जो यहाँ पे आंसर होगा वो होगा A, national stock exchange, New York stock exchange. Next question, name the first pollution control ship. तो फर्स्ट ऐसा आपको उस शिप का नाम बताना जो कि फर्स्ट पॉल्यूशन कंट्रोल शिप है। ओके, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। यहाँ पे जो आंसर है वो है सी, प्रहरी, आईजीसीएस समुद्र प्रहरी, ये इसका आंसर है। और इसको जो बनाया है, तीन वेसल्स को बनाया है जो, वो ए जी ए बी जी शिपयार्ड है, कहाँ पे? गुजरात के अंदर उन्होंने इसको बनाया है इंडियन कोस्ट गार्ड के लिए। ठीक है, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? When was the first world book day observe? तो दुनिया में पहला फर्स्ट जो वर्ल्ड बुक डे हुआ था वो कब ऑब्जर्व हुआ था? सबसे इंपॉर्टेंट सवाल तो यह है कि किस दिन इसको ऑब्जर्व किया जाता है। ये तेईस अप्रैल को उसको ऑब्जर्व किया जाता है। इसको बोलते हैं कॉपीराइट डे भी कहते हैं इसको। इसके अलावा international day of the book या फिर वर्ल्ड बुक डे, ओके, ये भी इसको कहा जाता है। ईयरली इवेंट है तेईस अप्रैल को, जो कि United Nations Education Scientific and Culture Organization यानी कि यूनेस्को इसको ऑब्जर्व करता है और प्रमोट करने के लिए रीडिंग को लेके, पब्लिशिंग को लेके, कॉपीराइट को लेके, ठीक है। और यूनाइटेड किंगडम के अंदर जो थर्ड ट्यूसडे होता है, ओके, उसमें इसको ऑब्जर्व किया जाता है बेसिकली, जो कि थर्ड मेजरली जो कि यूनेस्को ने तेईस अप्रैल माना है, तेईस अप्रैल को ऑब्जर्व किया जाता है। ये इस दिन एक इंपॉर्टेंट इवेंट और भी थे कि डेथ हुई थी विलियम शेक्सपियर की, ये भी एक रीज़न है इसको तेईस अप्रैल को बनाने का। इसके अलावा इनका गार्सिलासो डी ला वेगा एक और इम्पॉर्टेंट राइटर थे, ठीक है, उनका भी डेथ थी इस दिन। और कई सारे इमिनेंट राइटर्स हैं, ऑथर्स हैं जिनकी डेथ या फिर बर्थ हुई थी इस दिन के ऊपर, इसीलिए इसको सेलिब्रेट किया जाता है। और आपका आंसर है 1995 के अंदर यूनाइटेड किंगडम में इसको फर्स्टली ऑब्जर्व किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन और आज का लास्ट क्वेश्चन देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। निमो बेस्गो हाइड्रोइलेक्ट्रिक प्लांट कहाँ पर सिचुएटेड है? चार ऑप्शंस आपके सामने अवेलेबल है। ओके, निमो देखिए, निमो जो ये प्लांट है ये run of the river plant है, पावर प्रोजेक्ट है जो कि इंडस रिवर के ऊपर है, इंडस रिवर, ठीक है। लेह सिटी जो है वहाँ से नियर बाय पचहत्तर किलोमीटर के आसपास ही है। तो कहाँ हुआ? जे एंड के के अंदर हुआ, तो आपका आंसर तो हो गया जे एंड के, ठीक है। 2001 में इसको कंसीव किया गया, 2005 में अप्रूव किया गया, 2006 से इसका काम स्टार्ट किया गया कंस्ट्रक्शन का। तो आपका जो आंसर है वो है बी, आपका यहाँ पे सही आंसर है। सो फ्रेंड्स, उम्मीद है कि आपको ये सेशन पसंद आएगा। आप हमें सब्सक्राइब जरूर करेंगे ताकि मैं आपको ऐसे ही अच्छे वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको भेज सकूँ। So friends, thank you and all the best for upcoming exam.